Kung Fu Panda के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे शाओ को शिलोंग के लोगों ने जेल में डाल दिया था। इसी के साथ में पो के साथ जितने भी पैंडास थे उन सभी लोगों को जेड टस्क मिल गई थी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर इलेवेंथ की शुरुआत होती है, जहां पर हम देखते हैं कि ये लोग मिलके आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी वहाँ रोस्टर कहता है कि मैं तुम लोगों के साथ नहीं जाऊंगा, बहुत देर हो गई, मैंने अपना टाइम वेस्ट कर लिया, अब मैं यहाँ से चला जाऊंगा। सब लोग मिलकर रोस्टर को समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन रोस्टर बिना बात माने अपने दोनों पिक्स को लेके वहाँ से चला जाता है। यहाँ हम शाओ को देखते हैं जिसके सपने के अंदर उसके फादर आते हैं और बोलते हैं कि मैं तुम पे बहुत प्राउड फील करता हूँ, तुमने जो भी किया है अब तक बहुत अच्छा किया है और कोशिश करना कि आगे भी ऐसे ही करती रहो। असल के अंदर ये शाओ का एक ड्रीम था जो कि उसकी आंखें खुलने के बाद टूट जाता है एक जेल के अंदर। यहाँ दूसरी तरफ काफी सारे गार्ड्स आ चुके थे इन लोगों को मारने के लिए। तब बाओ की पावर से मिस्टर ली, मिस्टर पिंग, नुहाई और जिंग तो आगे निकल गए थे, लेकिन मास्टर पो फैंगटोंग के साथ में और जेटस के साथ में वहीं अटक गए थे। वो सबको भेजने के चक्कर के अंदर खुद वहीं रह गए। तभी यहाँ फैंगटोंग खुद की पावर का यूज करता है और एक तलवार के थ्रू जहाँ वो लोग खड़े थे उसी हिस्से को काट के वहाँ से बाहर निकल जाता है। ये सारे के सारे लोग पानी के सहारे से बाहर तक आ जाते हैं, लेकिन काफी ऊंचाई से गिरने के बाद जब इन लोगों की आंखें खुलती है तो इनके सामने मास्टर उगवे खड़े थे। वो को लगता है कि इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद ये लोग तो मर गए हैं और सीधा रूह की दुनिया में पहुंच गए हैं। पहली बार इन चारों पैंडास ने भी मास्टर उगवे को देखा था और मिस्टर ली और मिस्टर पिंग ने भी पहली बार ही उन्हें देखा था, लेकिन तभी वहाँ पे जिंग पहचान जाती है कि ये मास्टर उगवे नहीं है बल्कि कॉन्ग है, जिसने वापस से एक विजन क्रिएट किया है और इन सब लोगों को पागल बनाया है। असल के अंदर कॉन्ग की भी बाई कोचिंग से बहुत पुरानी लड़ाई थी। बाई कोचिंग ने ही कॉन्ग का क्राउन चुरा लिया था और तब से कॉन्ग कुछ भी नहीं कर पाया और देवताओं के बीच में वो झूठा साबित हुआ। अगर कॉन्ग के पास अपना क्राउन वापस आ जाए तो उसके पास काफी सारी पावर्स भी आ जाएंगी। कॉन्ग की बाई कोचिंग के साथ में पहले फाइट्स भी हुआ करती थी, जिसके बाद से कॉन्ग ने हर एक टाइम इन पैंडास के ऊपर नजर रखी थी क्योंकि वो हर टाइम साथ ही था। तब ये पैंडास कॉन्ग को उसकी मदद करने के लिए कहते हैं, लेकिन पहले तो कॉन्ग मना कर देता है कि मैं तुम्हारा इसमें कोई मदद नहीं कर सकता, लेकिन सभी के समझाने के बाद कॉन्ग भी इनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन आखिरकार कैसे ये लोग शाओ को बचा पाएंगे और शिलोंग की सच्चाई को बाहर निकाल पाएंगे? तब जाके नुहाई जो कि इन सब की लीडर है उसके पास में एक आइडिया आता है। यहाँ रोस्टर जब अकेले ही निकल पड़ा था तो शिलोंग के गार्ड्स ने रोस्टर उन दोनों पिक्स को ही किडनैप कर लिया था। यहाँ मास्टर पो नुहाई की मदद करते हैं प्लान्स को बनाने में कि आके इन सभी को कौन से ग्रुप में डिवाइड होना है। यहाँ शिलोंग आके शाओ को समझाती है कि आज अगर उसे स्टेज पे जाना है तो गांव के लोगों के सामने उसे क्या बोलना होगा, यानी कि शाओ को बोलना होगा कि वो शिलोंग को अपनी राजगद्दी देना चाहती है और वो इसके काबिल बिल्कुल नहीं है। नुहाई यहाँ पे सभी को अपने अपने काम समझा देती है, इसी कारण सब लोग अपने अपनी पोजीशन लेने के लिए निकल पड़ते हैं। यहाँ पर बाओ और फैंगटोंग शाओ को बचाने के लिए जाते हैं। वहीं पे मास्टर पो मेमे की मदद लेता है ताकि वो सारे लोगों का ध्यान डिस्ट्रैक्ट कर सके। जेड टस्क यहाँ पे गार्ड से लड़ने के लिए जाती है। अब देखते ही देखते यहाँ पे शाओ की क्राउन सेरेमनी स्टार्ट होने वाली थी। इसी कारण इतनी भीड़ के अंदर फैंगटोंग और बाओ यहाँ से नहीं निकल पा रहे थे। इसी कारण ये लोग मास्क पहनते हैं ताकि ये किसी को भी पहचान में ना आ सके और गार्ड्स इन्हें पहचानते भी नहीं है और अंदर जाने देते हैं। ये दोनों उसी बॉक्स के अंदर बैठ जाते हैं जिसके अंदर रानी आने वाली थी, लेकिन इसके अंदर तो रानी थी ही नहीं। तब ये लोग महल के अंदर जाते हैं जहाँ पर शाओ फैंगटोंग को देख के बहुत खुश हो जाती है, क्योंकि शाओ को तो यही लगा था कि फैंगटोंग मास्टर पो के साथ में मारा गया है और अब वो जिंदा नहीं बचा। लेकिन फैंगटोंग के समझाने पे शाओ पुरानी सारी बातें समझ जाती है। यहाँ एक तरफ मिस्टर ली, मिस्टर पिंग और ग्रैनी भी थी। ये लोग गार्ड्स के थ्रू पकड़े गए थे। यहाँ जेड टस्क भी अपनी टीम के साथ हारती जा रही थी, लेकिन तभी यहाँ पे ग्रैनी वापस से इन गार्ड्स को बुरी तरीके से मारती है। शाओ अब यहाँ पे सारे गांव वालों के सामने आ चुकी थी और उसके पास एक बड़ी सी स्पीच भी थी। शाओ बोलने लगती है कि उसे कुछ दिनों के लिए बाहर जाना है, कुछ क्लासेस को अटेंड करने के लिए, और जैसा कि शिलोंग उसकी बहन है और बहुत ज्यादा टैलेंटेड है। शाओ बोलने ही वाली थी कि वो अपनी राजगद्दी शिलोंग को देने ही वाली है कि उससे पहले यहाँ पे पो पहुंच जाता है मियाँ मियाँ के साथ में। यहाँ पर मियाँ मियाँ ऊपर एयर बलून से नीचे गिर जाती है और एकदम से लटक भी जाती है, जिसके बाद में सभी लोगों का ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। पो वहाँ पर आता है और सारे गांव वालों के सामने सच्चाई बताता है कि कैसे शिलोंग झूठी है जिसने शाओ को मरवाने की कोशिश करी थी और साथ ही साथ एक बहुत बड़ी टेराकोटा योद्धाओं की सेना भी खड़ी करी थी। गांव के अंदर पानी की जो कमी हुई है वो शिलोंग के कारण ही हुई है। अब शाओ भी चुप नहीं रहती है और वो भी आगे आके गांव वालों को शिलोंग के बारे में बताने लगती है, लेकिन तभी यहाँ पे शिलोंग सारी बातों को झूठा साबित कर देती है और कहती है कि क्या आप लोगों को मैं ऐसी दिखाई देती हूँ, मैंने तो आप लोगों के लिए हमेशा अच्छा ही किया है, बल्कि ये पैंडास की सारी टीम इस गांव को हड़पना चाहती है, इसी कारण इन लोगों ने यहाँ का पानी भी रोक दिया। हाँ मैंने एक टीम बनाई है लेकिन इन पैंडास से लड़ने के लिए। और तभी इतनी देर के अंदर टेराकोटा योद्धा निकल के बाहर आ जाते हैं, जो कि गांव वालों को तो घेरते ही हैं, साथ ही साथ पैंडास को भी घेर लेते हैं। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर ट्वेल्थ की शुरुआत होती है, जहां पर अब पो के साथ में सारे पैंडास को शिलोंग के गार्ड्स के साथ में और साथ ही साथ टेराकोटा योद्धा के साथ फाइट करनी थी। इन सभी लोगों के बीच में फाइट स्टार्ट होती है और अब शाओ भी पीछे बिल्कुल नहीं रहती है। वो अपने जेड टेस्ट के खंजर से सभी टेराकोटा योद्धाओं को मारने लगती है। तभी यहाँ पर ये पैंडास कॉन्ग से मदद लेते हैं और कॉन्ग के पास जो टैलेंट था वो ये दिखाना शुरू करता है। कॉन्ग के पास था कि वो किसी के भी जैसा बन सकता है और कितनी ही काउंटिंग में आगे बढ़ सकता है। इसी कारण सारे पैंडास का एक एक क्लोन बना के कॉन्ग इन टेराकोटा योद्धाओं से फाइट करता है, लेकिन जब असली कॉन्ग पकड़ा जाता है तो सारे क्लोन एकदम से ही खत्म हो जाते हैं। तब यहाँ पर पो वापस से मियाँ मियाँ से मदद मांगता है। यहाँ हम देखते हैं दूसरी तरफ शाओ को पकड़ के शिलोंग अपने साथ ले जाती है। शाओ को छुड़वाने के लिए बाओ और फैंगटोंग एक साथ जाते हैं, लेकिन फिर भी शिलोंग इन दोनों को ही धमकी देती है कि अगर तुम दोनों इसके पीछे पीछे आए तो मैं सबको मार डालूंगी। नहीं चाहते हुए भी बाओ और फैंगटोंग को बाहर ही रुकना पड़ता है और शाओ को शिलोंग अपने साथ ले जाती है। यहाँ पे मियाँ मियाँ ने अभी भी मास्टर पो की मदद करी थी और ये सारे पैंडास अभी भी टेराकोटा योद्धाओं की ही ऊर्जा को खत्म करने में लगे थे। जेल के अंदर शाओ को रोस्टर और वही दो पिक मिलते हैं और शाओ पहचान जाती है कि उसने इस रोस्टर को योद्धाओं के साथ में देखा था, यानी कि वो उसे जानती है। रोस्टर पहले तो मना करता है कि मैं आपको नहीं जानता और ना ही मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, लेकिन उसके बाद में रोस्टर भी शाओ की मदद करता है। यहाँ दूसरी तरफ शिलोंग ने जो सबसे बड़ा योद्धा बनाया था वो उसे जिंदा कर देती है। असल के अंदर ये बाइकोचिन की आत्मा वाली योद्धा है, जिसके अंदर ऊर्जा आने पे वो अब एक बहुत बड़ी योद्धा बन गई थी। यहाँ दूसरी तरफ पैंडास को लगा था कि उन्होंने सारे टेराकोटा योद्धाओं को खत्म कर दिया है, लेकिन तभी वहाँ पे बाइकोचिंग निकल के आती है। पैंडास इस बाइकोचिंग को शहर से दूर ले आते हैं और उसके बाद इन्हें लगता है कि आज तो इनका आखिरी वक्त है, ये उन्हें मार देगी, लेकिन फिर भी पैंडास हार नहीं मानते हैं और ये लोग मिलके जेड टस्क के साथ में एक और प्लानिंग करते हैं, क्योंकि काफी सारे वार करने के बाद में भी वो नहीं मर रही थी। जिसके बाद बाइकोचिंग जहाँ पे खड़ी थी वहीं से ही नीचे धंसने लगती है। असल के अंदर वहाँ पे रोस्टर आया था अपने पिक्स के साथ में और साथ ही साथ वो क्रीचर भी थे जो कि बंजरपुर से आए थे। उन सभी ने मिलकर इस पूरी जमीन को खोद दिया था, जिसके कारण बाइकोचिंग जमीन के अंदर चली जाती है और अब सभी को एक बार वापस टाइम मिल चुका था बाइकोचिंग से फाइट करने का। यहाँ पर मिस्टर ली, मिस्टर पिंग और ग्रैनी का काम था कि वो सारे गांव वालों को एक साथ ले जाकर सेफ जगह पे रखे। अब यहाँ पर बाओ सिंह, नुहाई और फैंगटोंग अपनी अपनी पावर्स का यूज करके इस बड़े से योद्धाओं को गिराने की कोशिश करते हैं। बाइकोजिंग के पास में एक छोटा सा केज भी था जिसके अंदर रोस्टर, दो पिक और साथ ही साथ शाओ भी थी। इनको पता चल चुका था कि ये बड़ी सी योद्धा अंदर से खोखली है, इसके अंदर से निकला जा सकता है। यहाँ पे दूसरी तरफ जेड टस्क शिलोंग के पास पहुंचती है। वो कोशिश करके देखती है कि वो शिलोंग से बात करेगी। अगर शिलोंग इस बाइकोचिंग की मदद नहीं करेगी तो ये सभी लोग मिलके इस बुरी आत्मा को हरा सकते हैं। जेड टस्क अपने साथ में कॉन्ग को भी लेके गई थी। ये दोनों ही मिलके शिलोंग को समझाते हैं, लेकिन शिलोंग कोई बात नहीं समझती। यहाँ दूसरी तरफ फाइट बढ़ती ही जा रही थी, तभी वहाँ पे बाऊ और फैंगटोंग वापस से शाओ को बचाने के लिए इसी योद्धा के ऊपर चढ़ जाते हैं और कैसे तैसे करके शाओ को बचाते हैं। लेकिन उसी टाइम पे ये बाई कोचिंग फैंगटोंग को भी पकड़ लेती है और काफी दूर फेंक देती है। लेकिन जब आखिरकार सारे पैंडाज एक साथ में अपनी पावर्स का यूज करते हैं तो बाई कोचिंग टूट के नीचे गिर जाती है और इन सब के अंदर शाओ ने भी बहुत मदद करी थी, क्योंकि शाओ ने ही अपने जेड टस्क के नाइफ से बाई कोचिंग के अंदर जो ऊर्जा थी उसे ही खत्म करी थी। जब ये सोल्जर की पूरी बॉडी नीचे गिरने वाली थी तब बाओ ने अपनी ऊर्जा से आधे लोगों को बचा लिया था। यहाँ पर नुहाई ने भी कॉन्ग के क्राउन का बहुत इस्तेमाल किया था। नुहाई ने हर समय पे बाई कोचिंग से फाइट करी थी, क्योंकि इस टाइम पे कॉन्ग को बहुत बड़ा कर दिया गया था। कॉन्ग के पास पावर थी कि वो किसी के भी जैसा बन सकता है और उसके बाद में नुहाई ने ही उसे लीड किया था। जैसा जैसा नुहाई करती जा रही थी वैसा वैसा ही कॉन्ग करता जा रहा था। ये सब कुछ उसी क्राउन की मदद से हो रहा था। लेकिन तभी वहाँ पर शिलोंग आती है, जो कि इस टूटे हुए योद्धा को कहती है कि तुमने मुझसे वादा किया था, तुम ऐसे मर नहीं सकती हो। अगर तुम मर गए तो फिर मैं यहाँ पे राज कैसे करूंगी? मुझे ये पूरा राज्य चाहिए, तुम्हें उठना ही होगा। तभी बाई कोचिंग वापस से जिंदा होती है और तभी वो शिलोंग को उठाती है। शिलोंग ने इस बाई कोचिंग को वापस जिंदा किया था और शिलोंग का साथ निभाने के बजाय बाई कोचिंग उससे गद्दारी करती है और उसे ही खा लेती है। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में सीजन टू का लास्ट एपिसोड की शुरुआत होती है। जैसे ही शिलोंग को बाई कोचिंग खा जाती है तो उसके अंदर शिलोंग की सारी पावर्स आ जाती है। देखते ही देखते बाई कोचिंग ने जितने भी टेराकोटा के योद्धा मरे थे उन सभी को इस ऊर्जा से जिंदा कर दिया था। वापस से सारे पैंडास एक साथ में मिलके इन टेराकोटा योद्धाओं को मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये टेराकोटा योद्धा मरने को तैयार ही नहीं थे। इसी कारण वो एक साथ में जाकर इन पैंडास के साथ में एक महल के अंदर छुप जाता है, जहाँ पर बाइकोजिंग इनके ऊपर बाहर से हमला करती जाती है। नुहाई अब सोचती है कि शायद उसे पीछे हट जाना चाहिए, मास्टर पो आगे का काम संभालेंगे। लेकिन तब मास्टर पो कहते हैं कि जो लड़ाई तुमने शुरू की है वो लड़ाई तुम्हें ही खत्म करनी चाहिए, यानी कि नुहाई को वापस से वो क्राउन पहन के कॉन्ग के साथ उसकी मदद करनी चाहिए। और एक बार फिर से नुहाई उसी क्राउन को पहनती है और कॉन्ग को इंस्ट्रक्शन देती जाती है। कॉन्ग फिर से बड़ा हो जाता है और बाई कोचिंग से फाइट करता जाता है। यहाँ पर मिस्टर ली काफी ज्यादा रोते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि इस बार वो पो को नहीं खो सकते हैं। यहाँ पर काफी बार नुहाई भी इंजर्ड होती जा रही थी, लेकिन फिर भी उसने कॉन्ग की मदद से बाई कोचिंग को पछाड़ दिया था। लेकिन कुछ ही देर बाद के अंदर कॉन्ग की पावर्स भी धीरे धीरे कम होने लगती है, क्योंकि कॉन्ग ज्यादा देर तक इसी फॉर्म के अंदर नहीं रह सकता था और कॉन्ग वापस से अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाता है। तभी यहाँ पे पैंडास एक दूसरे को कहते हैं कि इसके अंदर जो ऊर्जा है हमें वही खत्म करनी पड़ेगी, अगर हम वो खत्म नहीं कर पाए तो बाई कोचिंग कभी नहीं मरेगी। तभी वहाँ पे जिंग आगे बढ़ती है और उसे लगता है कि ये काम वो कर लेगी, लेकिन जिंग भी ऐसा नहीं कर पाती है। तब वहाँ पे शाओ सबको कहती है कि मुझे बस आगे जाने तक का रास्ता दिखा दो, बाकी का काम मैं खुद कर लूंगी। और अब सारे पैंडा योद्धा शाओ को बैकअप देते हुए आगे तक पहुंचाते हैं और इसी के साथ में शाओ बाई कोचिंग की ऊर्जा को खत्म कर देती है और इसी के साथ वो बड़ी सी योद्धा आखिरकार खत्म हो जाती है, जहाँ पर हर जगह उस ऊर्जा के अलग अलग टुकड़े पड़े थे। सभी एक दूसरे को संभालने लगते हैं। यहाँ पो भी अब उस क्राउन को उसकी सही जगह यानी कि सुन वो कॉन्ग को दे देता है। शाओ यहाँ पर जाके शिलोंग को देखती है जो कि काफी ज्यादा इंजर्ड थी। शिलोंग जैसी भी थी आखिर थी तो शाओ की बहन ही। इसी कारण यहाँ पे जिंग को बुलाया जाता है और जिंग अपनी पावर से यानी अपनी ऊर्जा से शिलोंग को फिर से जिंदा कर देती है। शिलोंग कहती है कि मैंने तुम्हारे साथ इतना बुरा किया, फिर भी तुम मुझे जिंदा क्यों रखना चाहती हो। जहाँ पे शाओ कहती है कि तुम जैसी भी हो आखिर हो तो मेरी ही बहन ना। ग्रैनी, मिस्टर ली और मिस्टर पिंग भी यहाँ पर जो सारे लोग छुपे थे उनको बाहर ले आते हैं। ग्रैनी भी यहाँ पे बच्चों से मिलती है। तभी हम यहाँ पर बाई कोचिन को देखते हैं जो कि एक बैट जैसी थी और वो असल के अंदर मरी नहीं थी, बस कमजोर हुई थी और वहाँ से चली जाती है।
जो टुकड़े उस ऊर्जा के नीचे गिरे थे, असल के अंदर उन सभी को पावर पीच की मूर्ति से मिल रही थी। कूप स्रोत से बाहर आने के बाद में वो पीच की मूर्ति सभी को ऊर्जा देने लगी थी और जैसे ही वो टुकड़े पूरी तरीके से टूटते तो उसमें से निकलने वाली ऊर्जा हर एक जगह पे जाती है। देखते ही देखते जहाँ पर पानी की कमी थी वहाँ पे पानी आ जाता है, हरियाली आ जाती है। वापस पैंडास की जो ऊर्जा चली गई थी पैंडास के अंदर वो ऊर्जा आ जाती है। साथ ही साथ शाओ के विलेज के अंदर हर जगह पानी आ जाता है। इसी के साथ हम जीजू को भी देखते हैं जो कि पूछता है कि अब आखिर उसका क्या काम है, क्योंकि पीच की मूर्ति को तो अब कोई नहीं चुराने वाला। पैंडा विलेज के अंदर मास्टर पो के साथ इन चारों योद्धाओं का बहुत अच्छे से welcome किया जाता है, जहां दूसरी तरफ शाओ ने खुद की असिस्टेंट जेड टेस्ट को रख लिया था और साथ ही साथ शिलोंग को एक जेल में बांध के अपने पास ही रखा था। यहाँ पर रोस्टर भी अपने पिक्स के साथ अकेला ही घूमता रहता है। साथ ही साथ बंजरपुर वासियों के पास में भी अब खाना आ चुका था और वो इन सब का क्रेडिट देवता बाओ को देते हैं और बाओ एक बार फिर से नई स्टोरी लिखता है जिसकी बुक पब्लिश करने के बाद वो हर जगह पढ़ी जाएगी। लास्ट सीन के अंदर हम देखते हैं कि पो अपने चारों योद्धाओं को वापस से और अच्छे से कुंफू सिखाता है और इसी के साथ गाइस ये शानदार सीरीज यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को Kung Fu पांडा की ये सीरीज कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से ऐसी ही मूवीज में, तब तक के लिए टाटा।